हेलो वाइज welcome back to another video मैं हूं पल्लिभी और आज की इस वीडियो में मैं आपका स्वागत करती हूं मैं आज आपसे बात करने वाली हूं sheet metal के वारे में sheet metal क्या है START हो जो7 मेटल करता है थातू की पतली परत ही जिसे आम तोर पर श्टील, अलुमिनियम, कॉपर या ब्लास से बनाया जाता है यह है विभीन मोटाई और आकारों में होती है और विभीन तरीकों से इसे काटा, मरोडा और बहुत सारे आकार दिये जाते हैं शीट मेटल का उप्योग उद्योगों में बहुत ज्यादा किया जाता है शीट मेटल के गुन मोटाई यह है बहुत पतली शीट से लेकर मोटी प्लेट तक होती है जिसमें सबसे सामाने मोटाई उसकी जो सबसे सामाने मोटाई आती है वो हातिया 0.5 mm से 6 mm तक होती है मान के चलिए 16 गेज से 22 गेज तक 16 गेज सबसे मोटी शीट होती है मतलब 22 गेज की शीट बहुत छोटी 21 उससे बड़ी 0.5, 0.6, 0.7 इस तरीके से शीट मेटल होती है 22 गेज सबसे पतली चादर होती है फिर 23 उससे पतली, फिर 24 उससे पतली ऐसी 20 अगर 20 करेंगी तो थोड़ा और मोटी 19 और मोटी इस तरीके से ये चलती है मतलब सबसे बड़ी 25 mm बहुत पतली चादर होती है तो ज़्यदे तर जो यूज की जाती है शीट वो 22 mm की यूज की जाती है क्योंकि बहुत पतली चादर होती है ना तो जादर मोटी होती है ना तो जादर पतली होती है जो की उद्धोगों में यूज की जाती है इंडस्ट्री में यूज की जाती है वो 20 mm थोड़ा और अगर थिकनेस देना है rectangular square shape है इसमें अगर हमें हलका रखना है इसको तो 22 गेज और जहां जरूरत होती हैं वहां पे हम 20 गेज या 18 गेज हम यूज कर सकते हैं सामगरी से विभिन धातों से बनाया जाता है इस्टील अलुमीनियम कॉपर ब्रास टाइटेनियम आकार देने में आसानी हो इसलिए विभिन परकार की वैब्रिकेशन तकनीकी का उपयोग करके काटना मरोधना आकार दिया जाता है इसको विभिन तरीकों से मोड़ा और काटा जाता है अगर हम मोटी चादर यूज कर लेते हैं तो वह मूड़ने में दिक्कत करती है वह बैंडिंग नहीं हो पाती और उसमें काफी सारी दिक्कतों को सामना हमें करना पड़ता है इसलिए भी जहां पर आप देखोगे कि जहां पर शीट मूड़ती है अगर बैंड करने वाली जंगा जिस होती है वहां पर हम पतली चादर यूज करते हैं क्योंकि वह असानी से भी बैंड हो जाती है शीट मेटल के उप्योग ऑटो मोबाइल इंडस्ट्री में बॉड़ी पैनल बनाने में इसको उप्योग किया जाता है कारों में ट्रॉकों में अन्य वाहनों म में काफी सारे वाहनों में शीट मेटल का उप्योग किया जाता है चैचीस बनाने में गारी के जो पार्ट्सहें उसको जो चो चीचीस होता है वह पूरा शीट मेटल में इसका यूज किया जाता है उसका फ्रेम करने में शीट मेटल को oficial पे अठारा गेज तो लगे 17 गेज हैवी करने के लिए वहां पर यूज किया जाता है क्योंकि वह बैंडिंग निकरना बटता है वह सीधा सीधा चेजिस पर विछाया जाता है इसलिए मोटी जागर में यूज कर सकते हैं निर्मान में रूफिंग और साइडिंग यह इमार्तों की छटों क्लेणिंग और साइडिंग के लिए उप्योग किया जाता है क्योंकि यह टिकाव और मोशम परतिरोधी है मोशम से इसको कोई दिक्कत नहीं होती है एच्वी एसी डख वार्क हीटिंग वेटिलेशन और एयर कंडिशन सिस्टम के डख बनाने में शीट मेटल का उप्योग ह होता है एरफ्श वीमानों के पूरजय बनाने में इसका यूज होता है विमानों के पूर्जे मतलब हलके और मजभू शीट मेटल जैसे अलुमीनियम का उप्योग विमान के शहीर पंको और अन्य पूर्जों में किया जाता है किसली किया जाता है क्योंकि यह हलका भी हो जाता है और विमान में वेट इतना जादा नहीं होता वेट कम रखा जाता है, इसके लिए हलकी चादर यूज़ कर सकते हैं, इलेक्ट्रोनिक्स और घरेलू उपकरनों में इसका यूज़ होता है, शीट मेटल का उपयोग, इलेक्ट्रोनिक्स कम्प्यूटर, कम्प्यूटर में के CPU की बॉड़ी आपने जो देखी होगी, वो परश्चना बनाता है, आप देखते हैं निर्मान, मशीनों के पूर्ज़े, शीट मेटल का उपयोग, उद्योगिक मशीनों के पूर्ज़े और कॉर्पर नेटिव, बनाने में किया जाता है, टूलिंग, इसका उपयोग, श्ट्रैपिंग, और अन्या कला ओर डिजाइन शीट का उप्योग मूर्तिय बनाने और पैनल बनाने में किया जाता है फरनीचर में इसका आधुनिक इंडस्ट्री स्टाइल फरनीचर के डिजाइन और उत्पादन में उप्योग किया जाता है इंडस्ट्री में की फनीचर मनाने में भी इसका हम उप्योग करते हैं समूंद्री उद्योग शीट मेटल विशेश कर अलुमीनियम का उप्योग वोट हुलक और समूंद्र सरचना के निर्मान में किया जाता है क्योंकि यह जंग रोधी होता है शीट मेटल में जंग नहीं ल काटना शीट मेटल को इच्छित आकार में काटने के लिए शेयर लेजर या वाटर लेटर का उपयोग किया जाता है शीट मेटल की जो शीट होती है उसके उपर हम लेजर का परियोग करके आज शीट काटते हैं अलग अलग आकार देखते हैं इंडिस्ट्री में लेजर आज कल काफी मशिने यूज होती हैं किसी की भी बाड़ी बनाने के लिए मानिए अगर कोई तीर्ची मिर्ची बाड़ी हमें काट नहीं है और एजस्ट करना है तो उसको लेजर के द्वारा हम काट लेते हैं उसी कर सकते हैं मोड ना उसको मोड भी सकते हैं इस टैपिंग भी कर सकते हैं और उसके बाद वैल्डिंग भी कर सकते हैं मानों अगर गाड़ी की हम बाड़ी बना रहे हैं तो उसी शेप में हम काट सकते हैं उसके बाद बैंडिंग मोड कर सकते हैं उसको मोड सकते हैं उसके बा तो उस शीट के ऊपर भी हम लोग डिजाइन बना सकते हैं शीट मेटल विभीन उद्योगों और बहु मुखी उपयोगों ताकत और आसानी से आकार देने की शमता के कारण अती महतपून है शीट मेटल का उपयोग काफी सारी इंडस्ट्री में किया जाता है मतलब हर जंगा इंडस्ट्री हो गया घर हो गया या फर इलैक्ट्रानिक समान हो गए मॉबाइस ओगए च्छीज गाडियों की च्छीज तो शीट मेटल की शीट का यूज काफी जंगा किया जाता है इसलिए ये इतनी महतवपून है इंडस्ट्री लाइन में तो आई होप शीट मेटल के के बारे में आपने बहुत कुछ जाना होगा अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और फोलो कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग मोड़ी वीडियो गाइस बबाई टेक केर